तो दोस्तों, आपके लिए आज फिर से हम एक वीडियो लेके आया है। हिमाचल पुलिस कांस्टेबल काफ़ी ज़्यादा चर्चाओं में है क्योंकि इसकी लिखित परीक्षा में जो है धांधली के आरोप लगाए गए हैं। तो दोस्तों, कल जो है पांच यहाँ पे युवकों को गिरफ्तार किया गया था जो कि सोलन डिस्ट्रिक्ट से थे। तो आज जो है इसके ऊपर डीजीपी कुंडू का बयान आया है। तो क्या है वह बयान, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हिमाचल में चल रही पुलिस कांस्टेबल भर्ती प्रक्रिया को लेकर काफ़ी ज़्यादा अफवाहें फैल रही हैं, जिन पर मंगलवार को पुलिस महानिदेशक संजय कुंडू ने बयान बड़ा बयान दिया है। जी हाँ दोस्तों, तो आज जो है मंगलवार यानी कि आज जो है डीजीपी कुंडू का जो है बयान सामने आया है। तो क्या है वह बयान, आप यहाँ पे देख सकते हैं। उन्होंने कहा है कि पुलिस भर्ती परीक्षा को लेकर अफवाह फैलाने के आरोप में पांच युवकों को गिरफ्तार किया गया है। उन्होंने बताया है कि पुलिस भर्ती प्रक्रिया जारी रहेगी, पुलिस भर्ती प्रक्रिया में रोक नहीं लगाई जाएगी। जी हाँ दोस्तों, तो अभी आपकी जो भर्ती प्रक्रिया चली हुई है उसके ऊपर किसी भी प्रकार की अभी कोई रोक नहीं लगाई गई है। ये जो है डीजीपी कुंडू का बयान आया है। नेक्स्ट अगर हम बात करें, डीजीपी ने कहा है कि युवाओं के सोशल मीडिया पर चैट वायरल पर अफवाह फैलाने के मामले की पुलिस जांच कर रही है। बता दें कि बीते रोज पुलिस ने इस भर्ती प्रक्रिया परीक्षा को लेकर सोशल मीडिया पर चैट का वायरल कर अफवाह फैलाने के आरोप में सोलन जिला के अर्की से पांच युवकों को गिरफ्तार किया है। पुलिस युवाओं से सोशल मीडिया वायरल की चैट को लेकर पूछताछ कर रही है। हालांकि अभी तक पुलिस भर्ती प्रक्रिया को लेकर कोई भी सबूत नहीं मिला है। इस पुलिस इस मामले की बारीकी से जांच कर रही है। तो दोस्तों, आपकी जो व्हाट्सएप चैट है उसको लेकर अभी तक हिमाचल पुलिस के बाद पास जो है कोई भी सबूत नहीं मिला है, जिसके कारण से जो आपकी भर्ती प्रक्रिया में किसी भी प्रकार की रोक नहीं लगाई गई है। तो आगे इसमें एक अपडेट और है, उसके ऊपर भी आपको ले चलते हैं। तो दोस्तों, जो आपके एसपी सोलन है वीरेंद्र शर्मा, उनका भी यहाँ पे बयान आया है, वो ये भी आपका आज का ही है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एसपी सोलन वीरेंद्र शर्मा बताया कि पुलिस अफवाह फैलाने के आरोप में पांच युवकों को गिरफ्तार किया गया है। उन्होंने बताया कि इनमें से चार युवकों ने पुलिस भर्ती प्रक्रिया पास की है, जबकि एक युवक परीक्षा में फेल हुआ है। एसपी ने बताया कि जो परीक्षा में फेल हुए युवक ने सोशल मीडिया पर चैट वीडियो वायरल किया है। एसपी ने बताया कि पुलिस भर्ती प्रक्रिया में पास करने वाले चारों युवकों के नियमानुसार डॉक्यूमेंटेशन की जाएगी। उन्होंने कहा कि पुलिस भर्ती परीक्षा में जुड़े मामले में अगर युवाओं की कोई भी यहाँ पे जो है संलिप्तता पाई जाती है तो उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। तो दोस्तों, आपके लिए जो है अपडेट यही है कि आपकी भर्ती प्रक्रिया में कोई भी रोक नहीं लगाई गई है और जो आपके चार युवकों की गिरफ्तारी भी की गई है उन सभी की भी यहाँ पे डॉक्यूमेंटेशन यहाँ पे होगी, यानी कि उनको भी जो है यहाँ पे डॉक्यूमेंट के लिए बुलाया जाएगा। अभी तक इस भर्ती प्रक्रिया में जो आपकी चैट वायरल होती है उसमें भी उसमें जो अभी तक कोई भी जहाँ पे ठोस सबूत हिमाचल पुलिस के पास नहीं लगा है, क्योंकि आज आपका डीजीपी कुंडू का यहाँ पे खुद ही बयान आ चुका है। तो हमारे पास कोई भी इसके रिगार्डिंग और इन्फॉर्मेशन आएगी तो आपको इस चैनल पे अपडेट जरूर मिल जाएगी। तो चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर दें। अगर आपको इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन करना हो तो प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में कमेंट जो है कर सकते हैं। धन्यवाद फ्रेंड्स।